हेलो एवरीवन, तो अब हम सॉल्व करेंगे exercise 20b का क्वेश्चन नंबर 16, जो कि लास्ट क्वेश्चन है 20b का। और यह क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। इस क्वेश्चन में हमको शेडेड रीजन का एरिया निकालना है। तो जब आप क्वेश्चन में फिगर को देखेंगे तो ये देख रहे हैं 4 स्टेप्स है इसमें। ये आपको आकृति लग रहा होगा कि जो झंडा हम लोग फहराते हैं उसका स्टेप बना हुआ है, स्टैंड बना हुआ है। तो इसमें आप नीचे वाले को जब देखेंगे तो इसको हम फर्स्ट रेक्टेंगल बोल दिए, इसको 2 सेकेंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ। और इसमें जो लेंथ दिया गया है सबसे लास्ट स्टेप का, जो फर्स्ट स्टेप है उसका 3.5 मीटर दिया गया है और ब्रेथ जो इसका दिया गया है 0.5 मीटर दिया गया है। और इसी प्रकार से आप आगे सेकंड में भी देखेंगे तो सेकंड का आप लेंथ किस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ तक का तो एरिया सेम है, यहाँ तक का तो सेम है, लेकिन ये जो क्षेत्र है ये और ये वाला एक्स्ट्रा है किसमें, फर्स्ट स्टेप में। तो सेकेंड स्टेप का आप लेंथ निकालने के लिए क्या करेंगे, ये वाले पोर्शन को और ये वाले पोर्शन को डिडक्ट कर देंगे इस 3.5 में से, तो आपको इसका ये जो बेस है ये पता चल जाएगा लेंथ, और ब्रेथ तो 0.5 दिया ही हुआ है तो L into B हम निकाल देंगे। अगेन जब हमको 3 का निकालना होगा तो क्या करेंगे, 3 में आप देख रहे हैं यहाँ तक का पोर्शन और यहाँ तक का पोर्शन सेम है, तो हम ये वाला पोर्शन इसमें और ये वाला पोर्शन एक्स्ट्रा है, तो आप क्या करिएगा, इसके लेंथ को निकालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, 0.5 और 0.5 को डिडक्ट कर देंगे तो आपको इसका लेंथ पता चल जाएगा। इसी प्रकार से 1 वाले में भी हम कर सकते हैं, ये वाला पोर्शन को हम ये एक्स्ट्रा जो है इसको हम डिडक्ट कर देंगे इसके बेस में से, तो हमको ये वाला एरिया पता चल जाएगा। तो हम इसको सॉल्व किस प्रकार से कर सकते हैं, करके देखते हैं। तो हम सबसे पहले एरिया निकालेंगे हर 1 2 3 4 चारों का। तो सबसे पहले हम एरिया ऑफ रेक्टेंगल 1 निकालते हैं। एरिया ऑफ रेक्टेंगल 1, रेक्टेंगल का एरिया आपको पता है एल इंटू बी होता है, तो आप क्या लिख सकते हैं, 3.5 इंटू 0.5। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, 1.75 आ जाएगा, 1.75 मीटर स्क्वायर आ गया। इसके बाद आपको क्या निकालना होगा, 2 में, तो इन रेक्टेंगल 2, इन रेक्टेंगल 2 इसके लेंथ को आप किस प्रकार से निकाल सकते हैं, इन रेक्टेंगल 2 लेंथ बराबर क्या हो जाएगा, 3.5 माइनस 2 इंटू 0.5। जब आप इसको डिडक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1, that is 2.5। अब एरिया निकाल दीजिए इसका, एरिया ऑफ 2 क्या हो जाएगा, एल इंटू बी होता है, एल इंटू बी होता है तो एल कितना है मेरा 2.5 है और ब्रेथ तो हमको पता है कि 0.5 है। जब आप इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो क्या आएगा, 1.25 मीटर स्क्वायर। इसी प्रकार से जब आप तीसरे रेक्टेंगल में जाइएगा, इन रेक्टेंगल In rectangle 3 length क्या हो जाएगा। अब जो दूसरा का लेंथ आप निकाले हैं, जो दूसरा का लेंथ निकाले हैं ये, इसी में से आप 0.5 0.5 डिडक्ट करिएगा तो तीसरा का निकलेगा। तो दूसरा का लेंथ कितना आया है, 2.5 आया है, 2.5 अभी निकाले हैं, इसमें से हम 2 इंटू 0.5, क्योंकि 2.5 को हटाना होगा तब तीसरे का बेस पता चलेगा, तो 2 इंटू 0.5 करेंगे तो क्या हो जाएगा, is equal to हो जाएगा 2.5 माइनस 1, 2.5 माइनस 1 हो जाएगा, जो कि हो जाएगा 1.5 मीटर। अब इसके एरिया को हम निकाल लेंगे, area of 3, area of 3 क्या हो जाएगा, एल इंटू बी। जब एल इंटू बी इसका आप निकालेंगे तो L 1.5 into B that is 0.5, L जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा 0.75 मीटर स्क्वायर। इसी प्रकार से आप रेक्टेंगल 4 में आएंगे, इन रेक्टेंगल 4। अब रेक्टेंगल 4 के लेंथ को आप किस प्रकार से निकाल सकते हैं, रेक्टेंगल 4 के लेंथ को आप निकाल सकते हैं, जो 3 का निकाले हैं जो लेंथ 1.5, इसमें से 3 का जो आप निकाले हैं इसमें से 0.5 0.5 को आप डिडक्ट कर देंगे तो 1 का निकल जाएगा, 4 का निकल जाएगा। तो 3 का आपको क्या आया है लेंथ 1.5 आया है, 1.5 माइनस 2 इंटू 0.5 that is क्या हो जाएगा 1.5 माइनस 1 is equal to 0.5 हो जाएगा। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, area of 4 L into B होता है, लेंथ इसका क्या आया 0.5, ब्रेथ इसका क्या है 0.5, तो सबका ब्रेथ है, that is क्या हो जाएगा 0.25 मीटर स्क्वायर, 0.25 मीटर स्क्वायर। इसलिए total area of shaded region is equal to चारों को जोड़ दीजिए, पहला का एरिया 1.75 मीटर स्क्वायर है, दूसरा का 2.5, 1.25, तीसरा का 0.75, चौथा का 0.5 मीटर स्क्वायर, 1 2 3 0.25 मीटर स्क्वायर है। जब इस सबको आप ऐड करेंगे तो वैल्यू आएगा 4 मीटर स्क्वायर। तो ये तो था क्वेश्चन नंबर 16, जिसको हम काफ़ी आसानी से सॉल्व किए हैं और आप भी समझ चुके होंगे I hope. अब आगे के चैप्टर्स को देखने के लिए, जो कि 20C है, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। Thank you. अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम उसको फिर से समझाएंगे। Thank you.